Good morning children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम फोर्थ क्लास की English की book my book of English का lesson 12 Hurt no living things का ग्रामर पार्ट समझेंगे। तो देखिए, मैंने पहले वाला जो आधा चैप्टर है वो अपनी दूसरी वीडियो में सिखाया है। अगर आपको वो सीखना हो तो मेरे चैनल Online Study Hub पर जाकर आप वो वीडियो देख सकते हैं। आज हमारी स्टार्टिंग है 126 page नंबर से। In the phrase living things, living is an adjective. ये कहता है कि इस फ्रेज living things में लिविंग जो है वो एक adjective है। Adjective क्या होता है पता है? विशेषण। क्या होता है बच्चों विशेषण? Adjective is a word which qualifies a noun और प्रोनाउन, जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताए, ठीक है, वो होता है adjective. It tells us that the things are alive और not dead. ये हमें बताता है कि वस्तुएं जीवित हैं, मृत नहीं हैं। Similarly in the barking dogs, barking is an adjective. Barking dogs जो है शब्द, उसमें जो बार्किंग है वो एक विशेषण है। आ गया समझ में? ये डॉग्स की विशेषता बता रहा है बच्चों। भौंकता हुआ कुत्ता, कुत्ता क्या कर रहा है? भौंक रहा है, है ना? भौंकना यानी कि भौंक रहा नहीं, भौंकता हुआ कुत्ता। कुत्ता क्या काम कर रहा है यहाँ पर? कैसा है कुत्ता? बार्किंग डॉग, भौंकने वाला कुत्ता, ठीक है वो। तो अब यहाँ पर देखिए, now think of first form of verb plus ing. For example, live plus ing, living, bark plus ing, barking. Type of adjectives that modifies the following nouns. Pick out the appropriate first form of verb plus ing given in the box and write it before the particular word given below. ये कहता है कि ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी दे रखी है और इस तरह के बॉक्सेस में कुछ शब्द दे रखे हैं, उनमें से उचित शब्दों को आप नीचे दिए गए इनमें आपको भरना है, इनके सामने भरना है, ठीक है, लिखने हैं। तो यहाँ पर देखिए, ये जो शब्द हैं ये क्या है पता है आपको? ये adjective बन जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर adjective डाइनिंग टेबल, ये टेबल की जो है विशेषता बताई गई है। कौन सा टेबल है? Dining table. Shining star, shining चमकीला, स्टार तारा, तो यहाँ शाइनिंग जो है वो स्टार को क्वालिफाई कर रहा है, शाइनिंग स्टार चमकीला तारा। यहाँ पर शाइनिंग भी क्या है, ये adjective है।
ड्रिंकिंग वाटर, पीने वाला पानी। फ्राइंग पैन, तो यहाँ से बच्चों आपको ये यहीं जो भी सूटेबल वर्ड है वही आपको यहाँ इनके आगे लिखने हैं। अब जैसे कि पैन, पैन कौन सा? फ्राइंग पैन, चीजों को तलने वाला, फ्राई करने वाला वो पैन या कढ़ाई। और फ्रॉग, जंपिंग फ्रॉग, तो यहाँ से जंपिंग इसके आगे आ जाएगा, jumping frog. Swimming suit, swimming suit क्या होता है पता है ना? तैराक के टाइम, तैरने के टाइम पहने जाने वाला सूट, ठीक है। राइटिंग पैड, ये लिखने की राइटिंग पैड होती है। बर्निंग कैंडल, जलती हुई लाइट। फ्लोइंग रिवर, बहती हुई नदी। वॉकिंग स्टिक, चलने की छड़ी। और बाथिंग शॉप, नहाने की साबुन। वॉशिंग मशीन, कपड़े धोने की मशीन। इसी तरह से है डांसिंग डॉल, नृत्य करने वाली गुड़िया, नाचती हुई गुड़िया। रेसिंग कार, रेस वाली गाड़ी। और सेविंग अकाउंट यानी बचत खाता। तो ठीक है बच्चों, ये यहाँ पर हमने adjective किए हैं। अब आगे देखिए, आगे है listening and speaking, page number है 127। Speak loud the following pairs of words. In words को, नीचे दिए गए वर्ड्स को जो है कि जोड़ों को आप ऊंचा ऊंचा बोले। देखिए बच्चों, ये क्या है? हर्ट। क्या है ये? हर्ड। और इसको बोलेंगे हम hard. Burn, barn, curd, card, firm, farm, bird, bard, hurt, heart. आ गया समझ में? कैसे बोलेंगे दोबारा से देखो। Herd, hard, burn, barn, curd, card, farm, farm, bird, bard, hurt, heart. आ गया समझ में? Heart. Think of some more such pairs of words and speak them loud. कुछ इसी तरह से और भी आप अक्सर जो है वो सोच सकते हैं और इस तरह से ऊंचा ऊंचा बोल सकते हैं। अंतर है ना बच्चों, दोनों में काफी अंतर है। आप देखिए, यह है work in pairs and role play the following conversation between Ramesh and Kusum. Ramesh और कुसुम के बीच में जो नीचे दी गई वार्तालाप है, इसको आप एक नाटक के रूप में भी रोल प्ले कर सकते हैं और इस तरह से जोड़े में काम कर सकते हैं। तो देखिए इनके बीच क्या-क्या वार्तालाप हो रही है।
हम्म, रमेश, ये है रमेश और ये है कुसुम। रमेश बोलता है, Kusum, I hear a strange crying sound. मैंने एक अजीब सी चिल्लाने की आवाज सुनी है। अब आगे कुसुम कहती है, सो डू आई, ऐसा ही मैंने भी सुना है। अब रमेश कहता है, I feel the sound is perhaps coming from that side, let's go and see. कहता है कि मैंने साउंड को शायद उस तरफ से आते हुए सुना है, आओ चलें और देखें। अब कुसुम कहती है, if we go there we would get late for school. अगर हम उस वहाँ जाएँगे तो हम स्कूल के लिए लेट हो जाएँगे। अब रमेश कहता है, don't worry, it looks someone needs help, we must help. चिंता मत करो, it looks someone needs help, ऐसे लगता है किसी को हेल्प की जरूरत है। वी मस्ट हेल्प, हमें हेल्प करनी चाहिए। कुसुम कहती है अब, all right, let's rush there, ठीक है उस साइड चलते हैं। They rush in that direction and find that a chick is lying on the ground and crying. वे उस दिशा की तरफ दौड़े, भागे और उन्होंने पाया कि एक चिक, एक चूजा ग्राउंड पर पड़ा हुआ था और चिल्ला रहा, पड़ा हुआ है और चिल्ला रहा है। अब रमेश कहता है, perhaps it has fallen, fallen from its nest, शायद यह अपने घोंसले से गिर गया है। अब कुसुम कहती है, let's put it back to its nest quickly, otherwise it may die. कहती है कि आओ इसे इसके घोंसले में वापस रख दें, जल्दी से इसे वापस रख दें, अदरवाइज वरना ये मर सकता है। और they put the chick in its nest and feel happy. उन्होंने चूजे को अपने घोंसले में, उसके अपने घोंसले में रखा और खुश हो गए और खुशी महसूस की। तो देखिए बच्चों, ये एक रोल प्ले करने के लिए जो है एक नाटक था, ठीक है, उसमें इनकी बातों के बारे में समझाया गया था। अब आगे देखो, आगे है ये page number 128। Let's recite a poem describing the moments of various living things. ये कहता है कि यहाँ पर कुछ जीवित जो है जानवर हैं, उनकी मोमेंट्स की डिस्क्राइब करनी है इस पोएम के रिसाइट करके। <coughs> ये देखिए, ये पोइम है जैसे frogs jump, caterpillars hump. Frog होता है मेंढक, मेंढक कूदता है, और कैटरपिलर्स होता है झींगा, हम्प होता है कुबड़, झींगे के कुबड़ होता है। देखो ऐसे ऐसे करके चलता है ना जो वो, ये देखो फ्रॉग, ये तो कूदते हैं ऐसे, है ना। और ये है झींगा, झींगा जो है कैटरपिलर्स ऐसे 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 करके चलते हैं, कुबड़ कुबड़ सा बना बना के, ठीक है। अब ये है worms wiggle, bugs jiggle, rabbits hop. तो यहाँ पर देखो worms wiggle, bugs jiggle. Worms क्या होते हैं? कीड़े, वो विगल लचीले से होते हैं, कीड़े ये वाले जो है लचीले से, ठीक है। और बग्स, ये देखो ये बग्स हैं, बग्स तो मैंने लेसन में पढ़ाया भी था ना आपको, बग्स वाला लेसन आया था। बग्स भी वैसे कीड़े मकोड़े जैसे मक्खी, मच्छर, ये सारे जो हैं, बटरफ्लाई और ये सारे बग्स में ही आ जाते हैं। बग्स बजते हैं, जीगल, ठीक है, आवाजें करते हैं वो बजने की, जैसे मच्छर आके हमारे कान के पास पी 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 करता है ना, इसी तरह से सारे बग्स जो है वो बग्स जीगल यानी कि बग्स बजते हैं। Rabbits hop, horses clop. Rabbit होता है खरगोश, ये रही खरगोश क्या करते हैं, ये हॉप कूदना हुदकना, ठीक है। और हॉर्सेस क्लॉप, ये हॉर्सेस हैं घोड़े, घोड़े क्या करते हैं, क्लॉप धम धम, हम्म, घोड़े धम धम करते हैं। Snakes slide, seagulls glide. Snake क्या होते हैं, सांप, ये देखो सांप दिख रहे हैं ना, सांप कैसे करते हैं, फिसलते हैं, ये रेंगते हैं, ठीक है, फिसलना या रेंगना। और सीगल्स, सीगल होते हैं वो फिसलते हैं, ठीक है, सीगल, ये देखो। अब आगे है mice creep, deer leap. Mice होते हैं चूहे, चूहे भी दौड़ते हैं, रेंगते हैं, वैसे क्रीप रेंगना होता है। और डियर लीप, डियर होती है हिरण, हिरण क्या करती हैं, छलांगे लगाते हैं। Puppies bounce, kittens pounce. Puppy क्या होते हैं पता है, कुत्ते के बच्चे को बोलते हैं। बाउंस उछलना, आ गया समझ में? पप्पी क्या करता है, हम्म, शाबाश, बताओ, उछलते हैं, कुत्ते के बच्चे उछलते हैं। और किटन्स पाउंस, किटन्स बिल्ली के बच्चे क्या करते हैं, झपटा मारते हैं। आ गया समझ में?
अब आगे हैं lions stalk but I walk. शेर स्टॉक पीछा करते हैं, से ये शेर है ना, लॉयन पीछा करते हैं, बट I walk लेकिन मैं चलता हूँ। ये लड़का कहता है। इन सब के बारे में इसने बताया कि कौन कौन क्या क्या करता है और फिर लास्ट में खुद के बारे में बताता है कि मैं तो चलता हूँ। ये देखो, ठीक है ना। तो बच्चों ये हमने करवा दिया यहाँ तक। अब आगे का हमारा पेज नंबर है 129। उससे पहले एक बार नीचे यहाँ है राइटिंग। ये कहता है imagine that you plan to visit a zoo next week. कल्पना करें कि आप नेक्स्ट वीक जो है एक जू पर जा रहे हैं, जू यानी कि चिड़ियाघर में विजिट करने का प्लान बनाया है। Write a paragraph describing your plan. अपने प्लान को डिस्क्राइब करने के लिए एक पैराग्राफ लिखो। You may include the following information, और उसमें ये नीचे दी गई सारी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। तो देखो पहली इंफॉर्मेशन का इसने what time you will go, तुम किस समय जाओगे, how will you, uh, how you will go, और तुम कैसे जाओगे, and with whom you will go there, और वहाँ किसके साथ जाओगे। और आगे कह रखा है इसने कि what you will carry with you, तुम अपने साथ क्या लेकर जाओगे, and what you will do there, और तुम वहाँ क्या करोगे, and how long you will stay there, वहाँ कितने देर तक रुकोगे। ये सब बातें जो है पैराग्राफ में आनी चाहिए। तो ये देखिए ये पैराग्राफ है, मैंने लिख रखा है, आपको समझा देती हूँ, आप भी अपनी बुक में ये लिख भी लेना और याद भी कर लेना। तो देखिए ये कहता है कि I will visit a zoo next week, मैं अगले सप्ताह चिड़ियाघर जाऊँगा। I shall go there in a car, मैं वहाँ कार से जाऊँगा। I shall go there with my parents, मैं अपने माता पिता के साथ वहाँ जाऊँगा। I carry food, biscuits, fruits and water bottle with me, मैं वहाँ अपने साथ पानी पीने की बोतल, खाना, बिस्किट, फल लेकर जाऊँगा। ठीक है। I shall carry my camera also, मैं अपने साथ जो है मेरा अपना कैमरा भी ले जाऊँगा। We shall see the wild animals there and enjoy, हमने वहाँ पर जंगली जानवर देखे और मजा किया, आनंद लिया। We shall stay there till evening, हम वहाँ शाम तक रुकेंगे। ठीक है।
ये हो गया, समझ में आ गया। अब आगे का देखो, आगे है ये कि look at the placard expressing love for animals. यहाँ देखिए, इस प्ले कार्ड की तरफ देखिए, कहता है एनिमल्स के लिए प्यार एक्सप्रेस करने वाला, लव एक्सप्रेस करने वाला एक प्ले कार्ड है। इसको ध्यान से देखिए। देखो बच्चों, यहाँ पर काफी सारे एनिमल्स हैं, है ना। और क्या लिख रखा है इस प्ले कार्ड पर, देखो, love us don't hurt us, हमसे प्यार करो, हमसे घृणा मत करो। और यहाँ नीचे क्या लिख रखा है, लिव एंड लेट लिव, जियो और जीने दो, है ना। तो बच्चों, हमें किसी भी एनिमल्स को तंग नहीं करना चाहिए, है ना, सभी से प्यार करना चाहिए। तो बच्चों, आज का लेसन था हमारा यहीं तक। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बच्चों।